आजे देखन से तो बड़े एक्षें तो टाइगर शॉफ का दागा चुलबुल पांडे जी का कैमियो तो बहुत इस शॉट सेकेंड्स का है तो उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा कि आप वेट करिए और चुलबुल पांडे भी आपको देखने के जुरूर मिलेंगे एंड अर्जुन कपूर एज विलियन रॉकिंट सबसे बेश क्या में तो मुझे सल्मान खान का लगा एंड में भाईजान भी देखने मेले है फॉर 10-15 सेकंड्स हेलो गाइज इस साल की फाइनली सबसे बड़ी मेगा बजटेटेट फिल्म सिंगम अगें रिलीज हो चुकी अग्र में अगें का क्रेस यह जो हमारे भाई सब पूरी की पूरी टी शिट पहन कर यह पे घूम रहे तो सार बदेए आपको फिल्म कैसी वाल ताम सूपब after The Suryaw and See? छही तैदेवगण धी जैदेवगण कीड़ी तो मैंने संहर मुवी के साथ है, जा एक पार कहरे में नियुक्त है, हमाने उपड्दा ऐक पीडिए ने के दो थाया? बहुत अच्छी थी वन टैम उच्छ थी लेकिन बढ़िया थी आप इसन अमेजिंग मुवी इसन नो दिवाली एंटर्टेन्मेंट पावर पक वत यूर फ्रेंड फैमिली यू मस्ट वाच दिस मुवी इसन अमेजिंग मुवी अर्जून कापूर के बारे में अच्छा बिला मतलब अभी हम सिंगम से मतलब थोड़ा साब सेट बैक की हो पायते की उतने में फिर टाइकर श्रॉफ की एंट्री फिर दीपी का पादू को उनके एंट्री एंड में भाईजान भी देखने में लिए फॉर 10-15 सेकंड तो पैकेश था फुल्धमा के दार्मों अगर पहले से और दूसरे सिंगा हो तीसरे सिंगा मको देखें एलकिस बहुत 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 अच्छे मूंवी इस लगती है एकशन पूर मिले जो अपर Εखना यरंव का मिलेगा और सूपर स्टर्स तो यहां पे एक नहीं तो बहुत सारे आपने सब्सेरे जल में पनानमाः群 आप देखते हैं तो रामायन से अच्छी कोई स्टोरी है नहीं जैसे कि आपको वहाँ पर सारी सीजे देखने के भिलेंगे फैमिली ड्रामा सेक्वेंश सब कुछ है वहाँ पर तो मुवी में भी वही सब दिखाने की कोशिश की गई है हाँ हो भी मतलब एक या दोवी मिनिट का कैमी होता है लेकिन ठीक तो आजय देवगान और उनके एक्षिन के बारे में क्या भूलेंगे आजय देवगान से तो बड़े एक्षिन तो टाइगर शॉफ का था हाँ टाइगर शॉफ और अनुवी सिंग की कॉमेडी बड़ी है दिये सूपब आजय देवगन तो वो ड अर्जुन कपूर के बारे में क्या बोलेंगे जो उन्होंने विलन का रोल अर्जुन कपूर विलन के मामने बहुत ही अच्छा उन्होंने किया है तो और अच्छा इंप्रवाइस करेंगे वो उनको जैसे जैसे मतब चांसे मिलते जाएंगे तो बहुत अच्छा इंप्रव मुवी डिफरेंट है बट यहां पर सूपरस्टास जाधा थे तो इट्स लाइक जाधा एक बोलते ना प्लस ओन था और साथ में रामाइन की भी थोड़ा सा फ्लेवर डाला हुआ और दीवाली का टाइम है तो इससे अच्छी मूवी में को लगता निया कि सिंगम में थोरा है जालक देखा है उतना कुछ देखा है नहीं मतब थोरा देखा है अच्छा है मूबे तो वन लास्ट क्वेस्टिन आप क्या बोलोगे क्या कौन सी फिल्म देखने चाहिए सिंगम अगेन और भूल बुले या तरी आप कितने स्टार्स देंगे फिल्म को 201 के बाद एक इतने सारे जो क्यामियोज और अलग-अलग सारे कैरेक्टर्स रिवील हुए जैसे दिपिका, टाइकर शौफ तो उनके बारे में आप क्या वोलोगे ने तो बहुत सबसे बेश क्या में तो मुझे सल्मान खान का लगा और टाइगर शौफ जब उसने जो जो है न ट्री के पीछ से जब एंट्री मारा वो भी बेश्ट था अरे वो तो ठीक था, ओके ओके था, बट टाइगर शौफ और रनमीर सिंग काम बढ़े था, आज ये दो कन से भी बढ़े था, पैसा वसूल, अरे पैसा वसूल ने जो बीजयंज दिये ना, टॉप लेवल, इस फिल्म में एक के बाद एक जो सारे क्यामियो, सारे एक अलग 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 क्यारेक्टर्स रिवील हो रहे थे, वोट वुडियो से अमीजिंग, मतलब टाइगर शौफ की एंट्री में एक्स्पेक्ट नहीं कर रहा था, काफी द किया था, क्योंकि उसकी इतनी मुवी स्पीट रही थी बार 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 कुछ एक्सपेक्ट मैंने किया ही नहीं था कि इतना अच्छा गरेगा, बड़ रोईचे ने अच्छी तरीके पर उसको प्लेस किया है, अमेजिंग विलन का किरदार उसने निबाया है, इतना सार्स दे रनवीर सिंग और यहां पर मुवी में भी रनवीर सिंग का कॉंटिबिशन बहुत अच्छा था, एक्शन थे एक्सपेक्टेटी था, बड़ जो कॉमेडी उन्होंने किया, तो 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 तोली आउटसेंदिंग, तो 3.5 फाइफ फाइफ, 5 और फाइफ, 5 और फाइफ, 5 और इस दिवाली इस पावर पक्ट एंटेइन्मेंट फो यूल गाइस, यू विल बी नॉट गेटिंग दिसपोंइट, बड़ अबड़ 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 की धड़कन चुलबुल पांडे मतलब जैसे ही वो डायलोग सुनने में आता है, स्वागत नहीं क बेस अबरी से इंतसार कर रहा कि रोई शट्याप कब वो कर रहे हो, क्योंकि वो सब पूरा पैन इंडिया लेवल की मतलब वो तो सबसे बड़ा क्वेशन दाना कि कट अप क्या, कट अपने भाव बले को क्यों मारा, भाई लोग वैसी बेट कर रहे हैं कि कभी सिंगम और च क्यासी लग्रिया